Doctor Baba Saheb Ambedkar open university.
नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मैं doctor Akhilesh Upadhyay, assistant professor department journalism and mass communication, doctor Baba Saheb Ambedkar open university के चैतन्य स्टूडियो से आप सभी विद्यार्थी मित्रों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। विद्यार्थी मित्रों, आज का जो सेशन है, वीडियो जो लेक्चर हम आपसे चर्चा जिस विषय पे हम आपसे बातचीत करेंगे, master of journalism and mass communication के पेपर नंबर टू में understanding media mass communication journalism में यूनिट नंबर ग्यारह eleven paid news versus fake news, इस पे बातचीत करेंगे। खासतौर से इसमें हम ये देखेंगे कि जो पेड न्यूज होता है वो किस तरीके से, उसकी अंकुश क्या होती है, उसकी बारीकियां क्या होती हैं, उसका इम्पोर्टेंस क्या होता है। दूसरा, अगर हम बातचीत करें कि अगर हम बातचीत करें कि जो पेड नहीं होता है उसकी क्या बारीकियां होती हैं और उसमें किस तरीके से एडिटर का क्या रोल होता है, इस बिंदु पे हम आप सिलसिलेवार आपसे इस पे बातचीत करेंगे। तो हम देखेंगे कि किस तरीके से एडवर्टीजमेंट जो हमारा विज्ञापन है वो किस तरीके से एंगल में काम करता है और पॉलिटिकल पार्टी हैं, ऑर्गेनाइजेशन है या अन्य चीज़ें हैं जो भी संस्थागत हैं, गैर संस्थागत चीज़ें हैं, वो कैसे कार्य करती हैं और विज्ञापन के क्या रोल है, फेक न्यूज़ की किस तरीके से आजकल चलाया जाता है, किसी कहानी को कैसे तोड़ मरोड़ के देखा जाता है, उस पर आपसे हम बातचीत करेंगे। आप समझने की कोशिश करें कि कैसे कहानी एक बिल्ड होती है, कहानी के पीछे क्या होता है, कैसे कहानी बनाई जाती है और कौन सी फेक होती है, कौन सी आ, सही होती है जो ऑडियंस के बीच होती है, उसको देखने की ज़रूरत है। इस पर हम आपसे बातचीत करेंगे। तो आइए चलते हैं अपने विषय पर। इसका उद्देश्य जो है, जो मैंने आपसे बातचीत की, मैंने पहले ही आपको बताया कि किन बिंदुओं को आप रेखांकित करेंगे, कैसे उसको आप डिफ्रेंशिएट करेंगे, कैसे दो लाइनों के बीच का अंतर आप समझेंगे कि इन लाइनों के बीच में फ़र्क क्या है। दूसरा, आप देखेंगे कि जो आपका डील जो हो रहा है, एक तरीके से जो संभावित चीज़ें आप देख पा रहे हैं, जो आप वर्तमान चीज़ें जो घटित हो रही हैं, उसमें किस तरीके से इन दोनों चीज़ें घटित हो रही हैं, इस पर भी बातचीत हम आपसे करेंगे। दूसरा, यह जो हमारा आज का यूनिट है, यूनिट नंबर ग्यारह, इलेवन, उसमें आप जब इस यूनिट को ख़त्म कर पाएंगे, जब देखेंगे तो क्या आपको मिलेगा, किस तरीके से आप इसे देख पाएंगे, तो आप वेरी मतलब कह लीजिए कि बहुत ही स्पष्ट तरीके से अपने जो आपका एक विषय है, जो विषय बन रहा है, जो उसको किस तरीके से आप देख पाएंगे, कैसे दोनों चीज़ों को आप अलग कर पाएंगे और क्या पेड न्यूज़ में और क्या फेक न्यूज़ में क्या फ़र्क है उसमें आप देख पाएंगे, और किस तरीके से दोनों के बीच का भेद है और कैसे दोनों चलती हैं पैरेलल एक साथ, इन चीज़ों को भी आप समझ पाएंगे। पहला तो कि paid news versus fake news है क्या, किस तरीके से हुआ। तो अगर हम परिचय के रूप में अब जाएं कि तो उसमें हम देखेंगे कि एक एक साधारण तरीके से अगर हम देखें कि जो विज्ञापन है और जो हमारा एडिटोरियल, जो एक संपादकीय जो होता है जिसमें हम लिखते हैं एडिटोरियल में, और जो हमारा विज्ञापन होता है, दोनों के बीच में एक बहुत कॉमन एक तरीके शादी की तरह है, दोनों बहुत बहुत डिफरेंसेस नहीं होता है एडिटोरियल पेज में और विज्ञापन में। एडिटोरियल जो हमारी होती है उसमें एक मर्यादा होती है, जिसमें एक एडिटोरियल पेज में होगी जो कहानी होगी, जो भी आप क्रिएट करेंगे उससे में बिजनेस से हो सकती हैं चीज़ें, व्यवसाय से हो सकती हैं, अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से हो सकती हैं, या फिर पर्यावरण से भी हो सकता है। किसी बिंदु को लेकर के एक अच्छी चीज़ें उसमें कही और लिखी जा सकती हैं। दूसरा, जब विज्ञापन होती है, जब विज्ञापन की बात करते हैं, जो पेड विज्ञापन खास तौर से जब होता है, तो पेड विज्ञापन में उसकी बारीकियां होती है कि जो जो पेड पैसा कर रहा है तो पहले ही जो संपादक होता है कहा जाता है कि this is created by him or her या दिस इंस्टीट्यूशंस, वो केवल उसे पब्लिश कर रहे हैं, उसका उससे कोई लेना देना, उनका कोई सरोकार इस बात से नहीं है। जैसे अब विज्ञापन कहीं देखे होंगे कि कोई चीज़ खरीदने से पहले उसे जांचें, परखें, फिर खरीदें। इसमें प्रकाशित से कोई चीज़ अगर कुछ होता है उनके पते से संबंधित या कुछ भी अगर चीज़ें इंसिडेंट घटित होती हैं, तो उससे उस अखबार का या उस एजेंसी का जो विज्ञापित कर रही है उसका कोई लेना देना नहीं है। दूसरा, अगर हम बात अगर ये करें कि यह जो हिंट आया जब एडवर्टीजमेंट की जब बात आई तो किस तरीके से इसको देखा गया है, तो अगर हम मेरियम वेबस्टर जो डिक्शनरी है उसको हम देखें कि किस तरीके, तो पहली बार जो इनिशियली 1946 में मेरियम डिक्शनरी ने इसको इस शब्द का इस्तेमाल किया और उस प्रैक्टिस में उसको लाया कि किस तरीके से एडवर्टीजमेंट को चलाना है, क्या करना है। बाद में मीडिया ने इसको अडॉप्ट किया, जैसे कि फिर रेडियो ने पहली बार किया, फिर उसके बाद टेलीविज़न आया, फिर प्रिंट में सारी चीज़ें धीरे धीरे कई चीज़ें इसमें आना शुरू हुई।
उसके बाद पहले तो यह होता था कि विज्ञापन अगर कोई अखबार या कोई चीज़ करवाता है तो क्यों करवाएगा, उसके पीछे उसको फाइनेंसर कौन देगा, कुछ भी क्या होगा, कैसे होगा, इन सब सारी चीज़ों के प्रश्न आते थे। लेकिन आज अगर हम बात करें कि कोई अखबार हो, प्रिंट हो या कोई चीज़ हो, तो उसमें ख़ास तौर से इन चीज़ों का एक प्रभुत्व सा स्थापित वर्तमान परिप्रेक्ष्य में हो गया है। क्योंकि जो ऑडियंस है, जो जनता है, जो देख रही है, जो समझ रही है, उसके पीछे एक उसकी एक अपनी समझ है कि जब तक वो देखेगा नहीं, बाज़ार में समझेगा नहीं, उसका मूल्यांकन नहीं करेगा तो उसे कैसे समझेगा। जो एक पेड जो न्यूज़ हमारी बनती है, इस तरीके के एक, एक जो विज्ञापन होता है, एक तरीके का Paid News है। जो खबर, जैसे कि कभी-कभी आप देखते हैं कि दिवाली पे मेगा ऑफर या होली पे, ईद पे, इन सब सारी चीज़ों पे या गुरु नानक जयंती पे, इन सब तो एक कस्टमाइज तरीके से, एक केंद्रित तरीके से एक सोसाइटी को क्रिएट करके उन चीज़ों को ख़ास तौर से एक अमली जामा पहनाया जाता है और उस चीज़ को कि ताकि ऑडियंस उससे मन मनोहित हो या उसे उसका उस पर केंद्रित होकर के उसे चीज़ खरीदे और समझे। फेक न्यूज़ किस तरीके से क्रिएट होती है? कोई फेक न्यूज़ क्रिएट करने के लिए क्या करता है, कोई एक Paid News उसे बना करके उसे देखता है, जिससे उस कहानी से, उस फैक्ट से, उस घटना से कोई उसका लेना देना सरोकार नहीं होता है। उसमें भी एक जो एडिटर होता है, ख़ास तौर से जो एजेंसी होती है, उसको आ, उसमें एक लाइन उसमें से बारीकी उसमें ख़ास तौर से वह लिख देता है कि जो भी है इससे इस एजेंसी का कोई सरोकार नहीं है। क्योंकि इन केस कोई जुडिशरी ज्यूरिडिक्शंस होता है, कोई न्यायालय में गतिविधियां होती हैं, कुछ भी सारी चीज़ें होती हैं, तो ख़ास तौर से वह अखबार इस लाइन को दिखा करके इन चीज़ों को रेखांकित करके उससे साफ साफ निकल जा सकता है कि हमने केवल भुगतान लिया है। अब भुगतान लेने के बाद इसमें मेरा कोई कंटेंट में मेरा कोई रोल नहीं है, जो छपा हुआ है, जो बीच का एक विषय वस्तु है, उससे कोई उसका सरोकार नहीं है। दूसरा, किस पर्पज से है उसका, उसके पीछे उसका कहानी के उद्देश्य क्या है, उससे भी कोई उसका लेना देना नहीं है। तो एक लाइन लिख करके आगे निकल जाता है। अगर हम बात करें कि एडिटोरियल जब आया, टेलीविज़न मीडिया जब इसका जो टर्म खासतौर से इनफॉर्मल में जब यूज करना शुरू की है जो कॉमर्शली, तो सबसे पहले आया कि जो संस्था है, जो एक ब्रांड है, जो एक तरीके से, तो पॉलिटिकल पार्टी खास तौर से इस इंफॉर्मेशंस को इन देने के लिए एक तरीके से एक्शन लेना उन्होंने शुरू किया कि किस तरीके से उसको प्रेजेंट करना है, कैसे चीज़ों को दिखाना है, इन बातों को दिखाने के लिए उन्होंने किया। तो अब एडिटोरियल जो खास तौर से अगर हम बात करें कि जो पेड नहीं होता है, कि जैसे कि सरकार का कोई कोविड वैक्सीन का कोई मामला हो या जनहित की कोई हॉस्पिटल से संबंधित कोई सेवाएँ हों या कोई आम जन पब्लिक वेलफेयर के लिए, समाज के लिए कोई हो, तो उसमें ख़ास तौर से कोई पेड नहीं होता है, क्योंकि एक जो हमारी स्वतंत्र टीवी हैं या एडवर्टीजमेंट हैं या प्रधानमंत्री की कहीं विजिट हमारी हो गई या होम मिनिस्टर कुछ उस तरीके से रक्षा बजट पेश किए या फाइनेंशियली ईयर जो हमारा होता, उस तरीके की जब ये चीज़ें होती हैं एज एडिटोरियल में, तो वहाँ पे क्या होता है कि ऐसी चीज़ें खासतौर से नहीं होती हैं। उसके पीछे न होने का कारण ये होता है विशेष तौर से क्योंकि एक इंफॉर्मेटिव होती है, एक जनता के लिए, जैसे कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो बात करता है to the people, for the people, by the people, अर्थात जनता का, जनता के लिए और जनता में निहित है। अर्थात मतलब जो भी हमारी व्यवस्था है जनता से केंद्रित है, अर्थात लोगों से केंद्रित है। तो जो भी कोई इंफॉर्मेटिव जब इस तरीके के एड होती है तो वहाँ पे ख़ास तौर से उसका ध्यान दिया जाता है कि इसमें गलतियाँ ना हो और उसके लिए कुछ नहीं होता, क्योंकि एज ए सरकार या कह लीजिए कि जो चुनी हुई सरकार है, जो जनता की सरकार, उसके द्वारा चीज़ें होती हैं। लेकिन वहीं अगर कोई पार्टी, फंड या कोई संस्था करती है तो उसमें ख़ास तौर से उसका उस तरीके का रोल नहीं होता है जितना कि इन जो मैंने पहले बताया कि संस्थागत कोई पब्लिक वेलफेयर के लिए काम होता है, संस्थागत जब काम होता है लोगों के लिए, तब उस तरीके के वो जिम्मेदारी लेता है और बनस्पत की दूसरी तरफ जिम्मेदारी वह नहीं लेता है। अब यहाँ पे मैंने दो विज्ञापन के एक तरीके से आपको यहाँ पे फॉर्मेशन यहाँ पे दिखाया कि एक मैगजीन के मैंने दिखाया कि किस तरीके से ये मैगजीन के एक लास्ट रो में हुबई थर्टी का एक, एक तरीके से कैसे विज्ञापन यहाँ पे दिखाया गया। दूसरा एल जी वर्लपूल का जो एल सी डी है वह उसको किस तरीके से वहाँ पे दोनों पे दिखाया गया। आजकल जो विज्ञापन है खासतौर से पहले एक विष्णुराव पराड़कर हुआ करते थे जो आज के काफ़ी दिनों तक संपादक रहे हिंदी पेपर आज में, उनका एक कोटेशन है कि विज्ञापन की एक मर्यादा होती है जो जेड आकार में होती है। अगर विज्ञापन जरूरी इसलिए है कि कोई स्वतंत्र एजेंसियां चलाती हैं तो उसके रख रखाव, उसके खर्चे के लिए किस तरीके से उसको चलाया जाए। लेकिन जब वो ये, ये बात कहते हैं तो उसको बताते हैं कि उसकी एक मर्यादा है कि जेड अर्थात कि एकदम लास्ट के छोर में राइट साइड पे, जैसे कि यहाँ पहले में दिखाया गया, फिर भी एक सेंटर में ना होकर के एक लास्ट में दिया गया है। लेकिन अभी क्या है कि विज्ञापन को पहले पेज पर, मुख्य पृष्ठ पर विज्ञापन दिया जाती है। तो अभी अगर हम बात करें कि मर्यादाओं की अगर बात करें तो मर्यादाओं अखबार में कहीं हद तक वह वह उसकी जो मर्यादा है वह कहीं उससे इतर होकर के वह काम कर रही है, और मर्यादा को अपने एक तरीके से हट करके देख करके काम कर रही है। तो इसमें हम देखेंगे कि दोनों में कितना अंतर, एक तो पहला जो पहले पेज पर जो प्रथम पृष्ठ पर उसको दिखा रहा है, दूसरा कुछ हद तक मर्यादित तरीके से दिखाया गया है। तो पहला जो तो दिखाया गया, जैसे कि एक, जैसे मैंने बताया कि उन्होंने बोला कि जेड साइज में होनी चाहिए, लास्ट में होना चाहिए, वहाँ पे दिखाया गया कि आखिर में है। दूसरा में दिखाया गया कि प्रथम पृष्ठ पर विज्ञापन को दिखाया जा रहा है। तो इन दोनों में कितना अंतर है, कितना भेद है कि एक तरफ है कि विज्ञापन ही सब कुछ है और दूसरी तरफ दिखा रहा है कि नहीं खबर सब कुछ है, विज्ञापन बाद की चीज़ें हैं। तो दोनों में कितना भेद है, एक तरफ नैतिक मूल्य की बात हो रही है, दूसरी तरफ नैतिक मूल्य को कहीं ओवरकम कर दिया गया, कमतर करके देखा गया। अभी हम फॉर्मेशन की बात करें कि एडिटोरियल फॉर्मेट्स की क्या बात होती है, किस तरीके से उसे आप देख सकते हैं। जो हम अगर न्यूज़पेपर में जब पब्लिश होता है तो एक इसका है कि एक ईजिएस्ट वे में अगर हम देखें कि उसका एक स्पेस है पर्टिकुलर, जहाँ हम उसे एडिटर खास तौर से उसकी उसको तय करता है किस को कहाँ हमको देना है। दूसरा होता है कि आज के अगर हम कंटेंट की बात करें कि किस तरीके से उसे दिखाना, पहले पे दिखाना है, आखिर पे दिखाना है या दूसरे पे दिखाना है, तो यह कोई आ, कोई मानक स्थापित आज के दौर में किसी न टेलीविज़न में है, न ही मैगजीन में है, न ही अखबार दैनिक जो आते हैं उन चीज़ों में मर्यादा की बात होती है। अब यह डिपेंड करता है कि वह कितना अधिकतम भुगतान करता है जहां उसको विज्ञापित चीज़ें करवानी है या कोई भी एजेंडा क्रिएट करना है। तो उसमें आप चाहे सेल से संबंधित हो, मार्केट से संबंधित हो, कोई भी डिपार्टमेंट से हो, तो डिपेंड करता है को का कितनी रकम पेड करता है और कहाँ पे होता है। एक फॉर्मेशन जो होता है पर्टिकुलर साइज, एक फॉर्मेशन है, हम यहाँ पे प्रकाश प्रकाशित इसे करेंगे, हम यहाँ पे देखेंगे। लेकिन दूसरी तरफ है कि अगर मर्यादा के हट करके तो जहाँ पे वो चाहता है पेड करने वाला, Paid News जो अपना अपना दिखाना चाह रहा है, वह उसको वहाँ पे कर सकता है। अब हम करें कि कैसे एडिटोरियल में क्या क्या डिफरेंसेस है एडिटोरियल्स में और इन दोनों चीज़ों में कैसे है। तो an editor advertising expert has rightly said that advertisement and editorials are sisters are twins. अर्थात दोनों में बहुत बड़ा फर्क नहीं है एडिटोरियल्स और एडवर्टाइजिंग में। फर्क बस इतना है कि एक तरफ जहाँ पे, एक तरफ पे खास तौर से जो हम बात करते हैं कि एक पेड है, जो कि हाईली पेड करके दिखाता है, एक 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 दूसरी जगह मानक की बात करता है। जब आप मानक की बात करते हो, मानक की आप देखते हो, तो वहाँ पे चीज़ें ऐसी होती कि एक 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 उसका एक अपना एजेंडा है, एक एक उसका एक मानक है, वहाँ पे खासतौर से उसे वैसे दिखाना है। दूसरी तरफ है कि जितना वो हाईएस्ट पेड करे, जितना वह भुगतान करे, उस हिसाब से उसे आप दिखाने की कोशिश करते हो, उस तरीके से आप अप्रोच करते हो, वैसे वो उसे आप दिखाते हो। अब जैसे अगर हम बात करें कि आ, किस तरीके से जो ये बन रहा है, आ, हम जो टैग लाइन हमारी बनती है, जैसे कि कोई लिमका हो, थम्सअप हो, या कोई चीज़ें जब हमारी बनती हैं तो हम कैसे उसको दिखाते हैं और कैसे उसको हम करते हैं। तो क्या पंच लाइन होती है, जैसे मैंने यूनिट नंबर आपको दस में मैंने बताया कि जिंजर लाइन क्या होती है। जैसे यहाँ पे स्प्राइट का एक विज्ञापन का एड अगर हम बात करें तो पहला आप उस एग्जाम्पल से, उदाहरण से आप समझ सकते हैं कि बुझाए ओनली प्यास, बाकी आल बकवास। अब इसमें भाषा के तौर पर अगर आप देखेंगे तो अंग्रेजी ही अंग्रेजी, हिंदी, कहीं पे कोई तारतम्यता नहीं है, लेकिन जो उसका फोकस पॉइंट्स है, खास तौर से जो उसके ग्राहक हैं, जो उसका ऑडियंस है, जिसे उसे बेचना है, उसको ये बात समझ में आनी चाहिए। बुझाए ओनली प्यास, अब यहाँ पे प्यास की बात कर रहा, दूसरे तरफ बुझाए, बीच में ओनली कर दिया, बाकी आल बकवास, दोनों तरफ मिश्रित करके, लेकिन जो पंचलाइन है क्या टारगेट कर रहा है ऑडियंस को कि बाकी चीजें सब निरर्थक हैं, बेकार हैं, निरर्थक हैं, बस यही एक चीज है जो आपके प्यास को बुझा सकता है, उसका नाम है स्प्राइट। आप इसे ले लें, आप उसे एक टोकन अमाउंट पेड करते हैं, उसमें भी ये लिखा होता है कि नुकसानदेह है क्या, उससे कोई लेना देना नहीं है। दूसरा विज्ञापन आप देख सकते हैं किस तरीके से माउंटेन ड्यू का है, वो करता है, दिखावे पे मत जाओ, अपनी अकल लगाओ। अर्थात तो क्या कहा कि जो वो तो बोला कि आप स्प्राइट वाला की सब बेकार है, यह कह रहा कि दिखाइए पे मत जाइए, दिखावे पे आप न जाएं, आप अपनी अकल का इस्तेमाल करें, आपका विवेक क्या कहता है उस पर आप बातचीत करें। तीसरा, थम्सअप का नाम बनाना है तो रिस्क उठाना पड़ेगा। एक आइडियल एक तरीके से इसने क्रिएट जिंजर क्रिएट किया कि नाम बनाना है तो रिस्क उठाना पड़ेगा। तो यह जो पंच लाइन है आपके जीवन पे भी लागू होती है, आप कई हाई स्ट्रीम में भी कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। एक कहानी है कि कुछ खतरा तो उठाना ही पड़ेगा कोई कार्य करने से पहले, आपको रिस्क तो लेना पड़ेगा, आपको आगे बढ़ने के लिए कुछ तो पॉजिटिव उस तरीके से करनी पड़ेगी, कुछ अप्रोच उससे रखना पड़ेगा। यहाँ यह बात कर रहा है। जो तीनों पंच लाइन है खास तौर से ये ऑडियंस को टारगेट कर रही है। अब अब सवाल यह है कि ये जो स्प्राइट है, जो पेयजल है, वह सबके लिए, बुजुर्ग भी पीते हैं, छोटा बच्चा भी पीता है, नवयुवक भी पीते हैं।
सबके लिए है। अब यह है कि कौन सी टैगलाइन किस ऑडियंस को कितना इफेक्ट करता है उसके हिसाब से पिएगा, या हो सकता है वो टेस्ट करने के लिए तीनों को पिए, फिर उसे जिसमें जिसमें उसको मजा आएगा, जिससे उसमें आनंद की अनुभूति होगी, वो उसको दोबारा पिएगा। तो इस तरीके से एडिटोरियल्स को खास तौर से हम एडवर्टाइजिंग विज्ञापन जो होती है उसको हम पंच लाइन बना करके एक तरीके सॉफ्ट ड्रिंक जो होती है, जो पेयजल होता है, उसको हम बेचने की कंपनियां खास तौर से पेड, हाईली पेड करती हैं एज ए विज्ञापन करने के लिए, क्योंकि ये जो अखबार होता है या जो अन्य सारी जो चीज़ें होती हैं वो हर घर में होती हैं। जैसे कि टेलीविज़न कोई ना देखे तो महिलाएं तो ज़रूर देखती हैं, बच्चे ज़रूर देखते हैं। तो एक उनका जो वर्ग है किस तरीके से देखें और कैसे आगे बढ़ें, उसको देख करके फिर उस चीज़ों की उस, उसकी उत्पादकता उसी हिसाब से तय होती है। जितनी उसकी आ, मांग बढ़ेगी उतनी उसकी आ, खपत होगी। इस तरीके से कार्य होता है। अगर अब नेक्स्ट हम अगर बात करें अगले की, इसकी आ, कब यह आया एडिटोरियल्स में, खास तौर से अगर हम बात करें कि कब आया, या अगर हम यह देखें तो अजय अमेरिकन न्यूज़पेपर के हिसाब से ख़ास तौर से जब वहाँ पे एक सिविल वार एक जैसा चल रहा था तो 1930 में radio stations were then finding it difficult to survive without financially sponsored program and had started looking the sponsor. वह क्या रहा था कि विज्ञापन तो करना चाह रहा था, एडिटोरियल्स में देख रहा था, लेकिन वह सफ़र क्यों कर रहा था? क्योंकि उसे कोई फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं कर रहा था। But that too was not going to help the increase their listeners numbers. वह उसको सुनने के लिए कोई उस तरीके से इंक्रीज बहुत चीज़ें नहीं हो रही थी इस विज्ञापन को, तो उसका कोई बहुत बेनिफिट नहीं मिल रहा था। अगर यूनाइटेड किंगडम की हम बात करें अथॉरिटी से, तो जो पब्लिशर्स है वह मार्केट्स को सारी चीज़ों किस तरीके से स्पॉन्सर्ड कैसे वो किया, कि कैसे उसको विज्ञापित करनी है, करना है, कैसे उसे दिखाना है, कैसे उसे आगे बढ़ाना है, तो वहां पे इन चीज़ों को तय करके वह दिखाता है। दूसरा, रशियन गवर्नमेंट उसे किस तरीके से प्रोपेगेंडा बनाती है, कैसे उसे प्रमोट करके एक्सटर्नल अफेयर्स में उसे आगे दिखाती है, फॉरेन नेशनल्स में, खासतौर से विदेशी पत, समाचार पत्रों में, एक स्ट्रेटजी के तहत, एक नियमित तय सांचे की तरह जो फॉरेन नेशनल्स हैं उसमें खास तौर से सीरिया क्यू क्यूज की जो वहाँ पे उसको दिखा करके USA Russian government had run more 300 editorials between 2012 to 14 in Washington Post, the Times of India. Times of India and Washington Post में 2012 से 14 के बीच में उसने क्या किया कि 300 एडिटोरियल्स उसने प्रकाशित करवाए।
A focus growing economy of Russia, उसका विषय क्या था कि रसिया की जो इकोनॉमी है किस तरीके से आगे बढ़ रही है, कैसे ग्रोथ कर रही है। Russia is external affairs policy and the culture, Russia के कल्चर के बारे में, उसके वैदेशिक नीति के बारे में, उसके दूरगामी सोच के बारे में, इस तरीके से अखबारों में, क्योंकि अगर आपके नज़र के सामने से कई चीज़ें लगातार वो एक ही चीज़ गुजरती रहेगी तो कुछ न कुछ कहीं ना कहीं कुछ तो दिमाग में हर्ट करेगी चीज़ें कि क्या है, इसे देख तो ले सही। तो कभी-कभी जो Paid News होता है या कुछ आपसे रिलेटेड नहीं होता है या फेक भी क्रिएट करके एजेंडा बनाया जाता है, तो कहीं ना कहीं दिमाग आपका उस पर जाता है और उससे प्रभावित होकर के आप गलती करने के लिए बाध्य हो जाते हैं और गलती आप कर बैठते हैं जिससे आपको कोई लेना देना नहीं है। तो खास तौर से जो पैसा खर्च किए जाते हैं विज्ञापनों पे, इसलिए नहीं किए जाते कि केवल टारगेट ऑडियंस काम करे। टारगेट ऑडियंस तो उनका है ही है एक सांचा में, लेकिन उसके अलावा जो और लोग भी देख रहे हैं या पढ़ रहे हैं, जो समझ पा रहे हैं, उनके लिए भी खास तौर से चीज़ें हैं कि आप देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप गलती थोड़ा सा किए कि आप नज़र हटी दुर्घटना घटी, इस तरीके के जो पंचलाइन है उनके लिए खास तौर से होता है कि आप कभी न कभी तो कुछ तो करेंगे। अगर हम भारत के कॉन्टेक्स्ट में बात करें, भारत के संदर्भ में अगर हम बातचीत करें, तो हम पाएंगे कि जो एडिटोरियल का मैक्सिमम जो एक्सट्रीम लिमिट्स है वो कौन यूज करता है? स्टेट असेंबली। जो राज्य सरकारें हैं किस तरीके से विज्ञापन को यूज करती हैं, कैसे वो दिखाती हैं और अपना जो एजेंडा है और दिखाने के लिए किस तरीके से फ्रंट से पेज पे, फिर उसके सेकंड पेज पे, फिर उसके साइड एंगल से किस तरीके से सूचनाओं को इकट्ठा करके वो दिखाना, दिखाने की कोशिश करती हैं। कहने का तात्पर्य बस सीधा है कि आज के दौर में अगर हम देखें कि कभी-कभी होता है कि जो सरकारें हैं, जैसे कि तमिलनाडु की सरकार हो या छत्तीसगढ़ की सरकार हो या उत्तर प्रदेश की सरकार हो, काफ़ी रेवेन्यू खर्च करती हैं अपने पार्टी से संबंधित या सरकार से संबंधित विज्ञापन को दिखाने के लिए। उस बात में कितनी सच्चाई है, जैसे कि लोक लुभावन, आप चुनाव से पहले आप इस बात को समझ सकते हैं कि लोक लुभावन वायदे कितने किए जाते हैं, कितने फेक एजेंडा तैयार किए जाते हैं, और जो फेक एजेंडा तैयार करने के लिए पेड पैसे किए जाते हैं एडवर्टाइज कराने के लिए, एडिटोरियल पेजेज में करने के लिए, वहां पे अखबार की निश्चित रूप से एक लाइन होती है कि यह जो भी कुछ है हमारा कोई इससे सरोकार नहीं है, जो भी एजेंडा है, जो भी कर रहा है आप कर सकते हैं। सरकार का है कि भाई चुनावी वायदे किए जाते हैं, जरूरी नहीं कि सारे के सारे पूरे हों।
अब लेकिन इसमें नैतिकता की अगर हम बात करें कि क्या इन सारी चीज़ों दिखाने का सौ प्रतिशत क्या लाभ होता है, तो निश्चय ही नहीं, क्योंकि जो जनता है, जो लोग हैं, वह भी काफ़ी हद तक इस चीज़ को समझते हैं कि जो दिखाया जा रहा है, जो बताया जा रहा है, वह सौ प्रतिशत सही नहीं है। अगर हम बात करें कि इसके पीछे फिलॉसफी क्या है विज्ञापन की, किस तरीके से आप देख पा रहे हैं, तो सीधा सीधा अगर हम कॉन्सेप्ट की बात करें कि एक कंज्यूमर जो है, कंज्यूमर के विश्वास को जीतना, जैसे वोटर्स के विश्वास को जीतना, it is a sweet and pill the consume swallow without the questioning. It means a consumer without arguing questions, he or she eat anything. This is the create the building, this is the create the uh, create the faith in between consumers and the uh, institutions agar or government. This is the build up the confidence in between two lines, or you can say institutions are, are government agency are, are the party funded. The advertise edit, editorial intelligently covered in the extremely fascinating style of editorial pieces of news. How to cover, how to cover the news, how to attract the people, how to attract the audience, how to create a, a confidence, how to create a building, a faith in between uh, audience and the organization. This is the basic philosophy, this is the basic concept of the advertisement. Next, a situation has come to the fore the word of the advertising that more promotional activities through the advertisements cannot reap more benefit. This is matter of the fact, this is uh, not any uh, kinds of things a moral and a morality. Here the advertisement of the publish anywhere, because of only one agenda focusing is how to gain, how to gain up the economy, how to gain up the economy, how to create a building, how to how to um, uh, earning more. So, uh, it means this is the basic concept for the institutions or party, but the After the publishing a more advertising, it is not more beneficial because of the, the people, the public, his uh, well understand this is the meaningless, this is the wasting of money because of every times everywhere you have published uh, advertisements, then a people understand that his create agenda because uh, earning money, story is the different. So, uh, uh, institutions or party or any, any uh, kinds of people or individually, investment of the money, investment of the money of the advertisements, you should firstly think about it, then go through the advertisement. And here is the are editorials and paid news the same? It is the questionable. अर्थात कि क्या दोनों में अंतर है या कुछ बारीकियां हैं? It is the basic difference between paid news versus the news, because news is the morality, it's behind is the uh, moral, but when you publish a paid news, here not mentioning any morality, here not any story of the moral, because of the who's the paid of the money, all responsibility of the uh, paying the money about the news or editorials, who's the advertise the anywhere. This is the tr transparency between the paid news, this is the difference between paid news or the news. This is not the same, this is the very common, uh, very uh, common uh, differences between the news and or paid news. Editorials are mostly big space, the news room and in, in the 15, 30 or 60 minutes slot in electronic media. But when it comes to paid news, it can start with the 10 centimeters per column to full page. Editorials are written by the professional copywriters, where is in case of paid news, no content writing rules or norms being the followed. Apart from that, you can see a news, it's behind the story, but paid news, no moral, no story, because he is the paying all amount. So, that is why it is the common differences between the paid editorials or not paid editorials.
अगर हम यहाँ पे बात करें क्रेडिबिलिटी की, what is the credibility of the news, what is the faith की हम बात करते हैं, तब very veteran journalist P Sainath ने एक एडिटोरियल जो लिखा कुछ दिन पहले जो लिखा था, उसमें उन्होंने बातचीत करी थी कि किस तरीके से एक हम जनता के जो विश्वास था, एक न्यूज के प्रति जो उनका एक लगाव था, किस तरीके से जो उसको देख पा रहे थे, उसके बीच में कैसे जो विश्वसनीयता घटी, इसके पीछे एडिटोरियल की बात करते हैं कि गांव में कुछ और सारी चीजें हो रही हैं, घट रही हैं, और शहरों में किस तरीके से चीजें बदल रही हैं, उनके बीच में जो एडिटोरियल्स का जो गैप आ रहा है, जो देख पा रहे हैं, उसमें किस तरीके से अंतर हो पा रहा है, तो उनको किस तरीके से रेक्टिफाई किया और कैसे देखा। उसी तरीके से the editorial director and chairman of business के जो स्टैंडर्ड लिमिटेड कंपनी के टी एन निहान बोलते हैं कि have never reached such a high level of the readership and low level of credibility. उनका कहना है कि हम हाई लेवल तक पहुंचे नहीं अभी तक। अजय जो हमारा जो पाठक है, जो हमारा श्रोता है, have never reached out the high level of the audience, but we are going to the low credibility and create the low credibility of the people. This is the mistake. And you have raised the quality. हमने क्वालिटी तो बढ़ाई है, अपने कंटेंट की quality, we have raised the content of the quality, but a never before a label. It means he said that we have raised the quality, but हम एक जो एक्सट्रीम लेवल हमारा होता है उस एक्सट्रीम लेवल तक अभी तक हम नहीं पहुंच पाए हैं। इसको किस तरीके से हम बढ़ा सकते हैं और देख सकते हैं, ये हमारे लिए this is the challenging challenging for the every editorials, any newspapers editor, any kinds of things. तो मुझे लगता है कि स्टूडेंट्स आप इस यूनिट uh, के माध्यम से आप ये बखूबी समझ पाए होंगे, very well understand what is the paid news, what is the fake news, what is difference between paid and fake, what is the editorials and what is the advertisements uh, published by the any, any uh, uh, individual or any institutions. So कहने का तात्पर्य यह है कि जब आप लिखें, जो हमने क्वेश्चन यहाँ पे दिए हुए हैं उसको एक राइटअप में लिखें आप, तो आप समझ पाएंगे कि क्या एक एडिटोरियल, जैसे कि पहला जो क्वेश्चन है, first question is editorial is the layman term simply means what is the meaning behind it, what is the questioning, arguing, uh, arguing, uh, arguing of you, who are the editorial word used in the first time, whose persons, uh, which country, where, and these kinds of the 5W and 1H concept is the used everywhere. And third is what is the editorials.
So firstly go through the questions, understand, uh, understand the video lectures and read out the hard materials, soft materials, uh, which is available for uh, available on uh, available you uh, available on you. So firstly download the uh, soft uh, file or uh, reach the materials in the Dr. Baba Saheb Ambedkar Open University. Firstly read out and uh, go through the uh, video and then understanding the video, the lectures, what is different, what is the basic concept. So uh, you will get more better uh, watching this video and listening this video. Hopefully you are understand very well and uh, go ahead in the in futures and write up these questions. Hopefully uh, हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट uh, वीडियो के साथ। Will meet again in the next unit and this paper, uh, unit number 12, then we will discuss again in different topic. Uh, तब तक के लिए आपसे फिर मिलेंगे। नमस्कार।
स्वाध्यायः परमं तपः।